तब जारके के दुनिया को बता चाला गांदी इतने बड़े महान वेखे हैं इन दिनों आपने देखा होगा कश्मिर फाइल फिल्म की चर्टा चलिए उसको डिस्क्रेड़िज करेंगे लिए बड़ा मोहिन चला है आपने देखा होगा वह पूरी जमात इसलों कि एक बोकलागी पिछे 5 दूसे सत्य पॉरान के लगाथा प्यास हुई हमारे देश का दूरभाए कि है कि इतिहास को सही परस्पेक्ट्रीम में समय पर समाज के सामें रखना जैशना किताबों का महत्व होता है कविताओं का महत्म होता है साहित्यों का महत्व होता है वैसा फिल्म जगत का भी महत्व होता है। आजाजी के बाद दुनिया के सामने मातमा गांधी को सत्मुत में फारी दुनिया मार्टी लुथर किंगी बात करता है। सारी दुनिया नेलसल मंडेला की बात करता है। लेकिन दुनिया गांदी की चर्चा बहुत कम करता है। अगर किसी ने उस समय हिम्मत के साथ काम करके महात्मा गांदी की जीवन पर पूरी फिल्म बनाई होती और दुनिया सामने रखी होती तो शायद हम मेसेजिंग कर पाते हैं। पहली बार एक विदेश्ट्री जिप गांदी फिल्म बनाई हो और उसकार के पूरसकार मिला तब जाके के दुनिया को बता चाला गांदी इतने बड़े महान वेखती थे। लेकिन कुछ लोग कहते हैं तो बहुत कुछ फिल्म हम प्रिशक्य बात करते हैं। लेकिन आप में देखा होगा इमर्जेंसी इतनी बड़ी घटना कोई फिल्म नहीं बना पाया। क्योंकि सत्य को दबारी के लगाता प्यास हुई हमारी देश में। भारत विवाजन जब हमने 14 अगस को एक होरर डेते रूप में याद करने के लिए ताएं किया तो कई लोगों को बड़ी मुझिबत हो गई है। कैसे भूण सकता है देश कभी कभी उस मेसेज में तो सिखने को मिलता है। भारत विवाजन में अथेंटिक कोई फिल्म नहीं बनी। और इसलिए इन दिन आपने देखा होगा कश्मिर फाइल फिल्म की चर्टा चल देगा। और जो लोग हमेशा फ्रिडम अब अक्ष्परेशन की जड़ने लेकर की घुमते हैं। वह पूरी जमात बुखलागी पिछले पाच-छे दिन से। और यह फिर का तत्थों के आधार पर आट के आधार पर उसकी विवेचना करने के बजाएं। उसको डिस्ट्रेद करने के लिए बड़ा मोहिन चला है अपने देखा हुआ। एक पूरी इकोस्ष्ट्रीम कोई सत्य उजागर करने का साहस करें। उसको जो सत्य लगा उसने प्रस्तुत करने कोशिश की। लेकिन उस सत्य को न समझने की तैयारी न स्विकारने की तैयारी है। नहीं दुलियां इसको देखे इसके लिए उनकी मंजूरी है। जिस प्रकांका शडियंतर पिखले 5-6 दिन से चल रहा है। मेरा विशह कोई फिल्म नहीं है। मेरा विशह है कि जो सत्य है उसको सही स्वरूप में देश के सामने लाना देश के भलाई के लिए होता है। उसके कई पहलू होता है। किसी को एक चीज नजर आते हैं किसी को दूसरी नजर आएगी। जीन को लगता है कि फिल्म ठीक नहीं होगा। अपनी दूसरी फिल्म बनाएं कोन मना करता है। लिकिन उनको हरानी हो रही है कि जिस सत्य को इतने सानों तक गबादर के रखा उसको तप्ठों के आधार बर्दे बार लाया जा रहा है। और कोई महनत करके ला रहा है तो उसको पूरी को सुष्ट्रिम लगेगे। और ऐसे समय जो सत्य के लिए जीने वाले लोग हैं उन्होंने सत्य के खाती खड़े होना उनकी जिम्मेवारी होती है। और इस जिम्मेवारी मैं आशा करूँगा। सर लोग निभाएंगे।